मिस्मिल्यारब मारेम, असलाम अलेकूम, कैसे आप सब लोग उमीद है, ठीक ठाक होंगे, खैरियस होंगे, आज मैं रेसिपी आप लिए लेकर आई हूँ, कलब सैंविच की, बहुत जबरदस कलब सैंविच की बतते हैं, आप इसे लाजबी ट्राइ कीजिएगा, तो आएए, मैं आप उसकी राइस से भी बता रही हूँ, जी तो चिकन की हम सबसे पहले मेरियोनीशन करते हैं, इसके लिए हमें चाहिए, जिंजर कार्डिक पेस्ट, वन टी स्पून, चिली है, फ्लेक्स हमारे पास, वन टी स्पून, ब्लैक पेपर, हाफ टी स्पून, हल्दी है, पिं आप पेंच ले सकते हैं, अब इन तमाम मसालों को हम चिकन के अंदर मिक्स कर देंगे, चिकन हमने जूलियन कट में लिया है, चिकन के अंदर मैं सारे अज़्जा शामिल कर दूँगी, वन बाई वन, जो मैंने आपको बताये थे, अब इसके अंदर मैं शामिल करूगी, बार्बीक्यू सॉस, पेंच इसमे मैं फूट कलरेट कर दूँगे, अब इन तमाम हज़र को, मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी, जी चिकन को मैंने मैरिनेट कर दिया है, इसको हम 10-15 मिन रखेंगे, उसके बाद इसको हम फ्राइ कर देंगे, जी मैंने कड़ाई लिए उसमें मैंने वर्टिबल इस्पून ओयल डाल दिया है, अब इसके अंदर मैं सामिल कर रहे हैं, जी चिकन को मैं इसमें फ्राइ कर लूँगी, अच्छे से इसका कलर चेंज हो जाए, अब इसके अंदर मैं शामिल कर दूँगी, वन कप के करीब पानी और इसको मैं कवर कर दूँगी, के पानी खुश्क हो जाए, और चिकन हमारी सौट, चिकन का पानी ड्राय हो चुका है, अब ये रेडी है, हम इसे रिशाउट कर लेंगे, इसके अंदर मैं डालूँगी ब्लैक पेपर, और इसके अंदर डालूँगी मैं साल्ट, और इसको मैं अच्छे से बीत कर लूँग पेंन में अंडे आमजा डालूँ इसके उपर यूनी केट लेकिए, अब मैं इन तमाम स्लाइस पर कैचप जाना है, और कैचप को भी इसी तरीके से बीचफर गाना है, आप मैं इसके इसके अउपर प्रॉज़ा रेकित जाया जाए, अब मैं इसके अपर दागए, जाएक अब दूसरा स्लाइस जो मैंने था उसको रखने से पहले मैं इस पर रखूंगी लैडर्स और ये मैंने इसके अपर स्लाइस रख दिया अब इसके अपर मैं पायू लगाऊंगी और चिकन जो मैंने आपको बताई थी वह रखूंगी चिकन को स्पून की मदद से हम प्रेस करतेंगे और उसके बाद एक स्लाइस हम इस तरीके से उपर अब इसकी हम कतिम कर लेंगे जी जबर्दस्त है हमारी कलब सैंविच रेड़ी है आप इसे लाजमी ट्राइ कीजिएगा उमीद आपको पसंद आएंगे और मुझे कॉमेंट में लाजमी बताईएगा इसी के साथ मुझे इजाज़त तीजिए अलाहाफेज झालाहाफेज।